नमस्कार दोस्तों, ISMART STUDY के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। जैसा कि हमारा एच टी एम एल ख़त्म हो चुका था, जिसके हमने एम सी क्यू भी आपके साथ डिस्कस कर लिए थे। आई होप कि आपने अच्छे से वो पढ़ लिया होगा। तो आज का हमारा टॉपिक है नेटवर्किंग। तो नेटवर्किंग में हम दो मॉडल पढ़ेंगे, टी सी पी मॉडल और ओ एस आई मॉडल। तो चलिए बिना किसी समय को बर्बाद करते हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो सबसे पहले हम बात करते हैं T C P I P model की। जो T C P I P model होता है उसकी फुल फॉर्म होती है हमारी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। टीसीपी की हमारी फुल फॉर्म हो जाती है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और आईपी की फुल फॉर्म हो जाती है हमारी इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो T C P I P model हमारा 1970 में आया, adopted as the protocol standard for ARPANET in 1983। तो T C P I P model हमारा 1970 में आया, फिर इसमें कुछ कमियां भी थी, सुधार करते करते 1983 को अर्पानेट के रूप में इसे मान्यता प्राप्त हुई। किसके रूप में मान्यता प्राप्त हुई? अर्पानेट के रूप में मान्यता प्राप्त हुई। जैसे ही इसे अर्पानेट के रूप में मान्यता प्राप्त हुई दोस्तों, उसके तुरंत बाद O S I model, open system interconnection model जिसकी फुल फॉर्म होती है, उसके बाद 1984 को हमारा ओ एस आई मॉडल आ गया। <clears throat> तो सिंपल सी बात है कि T C P I P model हमारा 1970 को आया, 1973 में अर्पानेट के रूप में इसे मान्यता मिली। जैसे ही 1983 को इसे मान्यता मिलती है, उसके एक साल बाद यानी कि 1984 को हमारा एक और मॉडल आ जाता है मार्केट में, open system interconnection model. I hope इतना क्लियर हो गया होगा। तो जब भी हम मॉडल पढ़ेंगे तो मॉडल, अ, नेटवर्किंग में हम लेयर्स की बात करेंगे, लेयर के बारे में सबसे ज़्यादा पढ़ेंगे क्योंकि नेटवर्किंग में जो भी काम होता है वह सारा हमारा लेयर्स में होता है। ओ एस आई मॉडल की बात करें तो ओ एस आई मॉडल में हमारी सात लेयर्स होती है और सातों की लेयर, सातों लेयर जो हमारी है वो रूल फॉलो करती है। तो सेट ऑफ रूल को कहा जाता है प्रोटोकॉल। तो ओ एस आई मॉडल में हमारी सात लेयर होती हैं, लेयर हमारी रूल्स पर चलती है और सेट ऑफ रूल को हमारा क्या कहा जाता है? प्रोटोकॉल कहा जाता है। जो भी हमारी अप्रोच रहती है नेटवर्किंग मॉडल या ओ एस आई मॉडल में, वो बॉटम टू टॉप रहती है। आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। तो ये है हमारी सात लेयर। दोस्तों जब भी बात करें नेटवर्किंग लेयर की या ओ एस आई मॉडल की लेयर की, तो जो हमारा काम होता है वो हमारा एप्लीकेशन लेयर से शुरू होता है। काम हमारा एप्लीकेशन लेयर से होता है, पर हमारी शुरू फिजिकल लेयर से होती है। तो पहली लेयर हमारी कौन सी हो जाती है? फिजिकल लेयर। दूसरी हमारी डाटा लिंक लेयर, तीसरी हमारी नेटवर्क लेयर, चौथी ट्रांसपोर्ट लेयर, पांचवी सेशन लेयर, छठी हमारी प्रेजेंटेशन लेयर और सातवीं हमारी एप्लीकेशन लेयर हो जाती है। तो क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है दोस्तों कि एप्लीकेशन और सेशन लेयर के बीच में कौन सी लेयर होती है, तो प्रेजेंटेशन लेयर। तो आपको नाम याद करना ज़रूरी है। जैसे कि हमें एक ट्रिक बताई गई थी, या मैं आपको वो ट्रिक बता रहा हूँ। तो ट्रिक है कि आप स्पीड टेस्ट नहीं दे पाओगे। तो आप, मैं यहाँ पर लिख नहीं पा रहा हूँ तो आप सुने कि आप स्पीड टेस्ट नहीं दे पाएँगे या दे पाओगे। तो ए से हो जाती है हमारी एप्लीकेशन, पी से प्रेजेंटेशन, एस से सेशन लेयर, टी से ट्रांसपोर्ट लेयर, एन से नेटवर्क लेयर और डी से डाटा लिंक लेयर और पी से फ़िज़िकल लेयर। तो एक क्वेश्चन यहाँ से एक और बन सकता है कि ऐसी कौन सी लेयर है जिसकी दो सब लेयर है या जिसकी सब लेयर है। तो दोस्तों जो हमारी डाटा लिंक लेयर है, डाटा लिंक लेयर की हमारी दो सब लेयर हैं। एक लेयर हमारी लॉजिक लिंक कंट्रोल एलएलसी जिसे कहा जाता है, दूसरी हमारी मैक मीडिया एक्सेस कंट्रोल है। तो मैक का यूज़ हमारा एरर फ्री डाटा के लिए किया जाता है। जहाँ भी एरर फ्री डाटा आएगा दोस्तों, वहाँ पर बात की जाएगी मैक एड्रेस की, मतलब मीडिया एक्सेस कंट्रोल की। <clears throat> I hope इतना क्लियर हो गया होगा। आगे देखते हैं ओ एस I model की फुल फॉर्म हमारी, जैसे हमने ऊपर भी बात की है, वो होती है हमारी ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। इसे डेवलप्ड किसने किया? तो ओ एस I का उल्टा कर दीजिए I S O. तो ओ एस I को डेवलप किया I S O ने। तो I S O की फुल फॉर्म होती है हमारी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। क्या होती है फुल फॉर्म दोस्तों? International organisation for standardisation. तो डेवलप्ड कब किया? 1984 को। आई होप क्लियर हो गया होगा। अब जो ओ एस I model है वो यूज़ किसके द्वारा किया जाता है? तो वो किया जाता है हमारा IT professionals जो हैं उनके द्वारा ओ एस I model का यूज़ किया जाता है। हम और आप इसका यूज़ नहीं कर सकते ढंग से। पर्पस, अब इसका पर्पस क्या है? वो ये ओ एस I model जब 1984 को मार्केट में आया तो किस पर्पस से आया? तो इसका दोस्तों पर्पस था कि डाटा नेटवर्क में कैसे ट्रांसफ़र करता है, डाटा नेटवर्क में कैसे फ्लो करता है, track the flow of how data transfer in network. I hope clear हो गया होगा। जो हमारा O S O S I model है, O S I model is also called reference model और कंसेप्चुअल मॉडल। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ओ एस I model को इनमें से किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर बोथ हो जाएगा हमारा, C both A and B, reference model और conceptual model. Not practically implemented. जो हमारा ओ एस I model है दोस्तों, उसका अभी तक प्रैक्टिकली कोई इंप्लीमेंट नहीं कर पाया है, इसकी हम सिर्फ थ्योरी ही पढ़ते हैं। Working of O S I model, तो मैंने कहा था कि जितने भी नेटवर्किंग मॉडल में हमारा काम होता है वो सारा हमारा लेयर्स के थ्रू होता है। तो पहली लेयर हमारी फिजिकल लेयर थी, तो फिजिकल लेयर की वर्किंग के बारे में बात करते हैं। तो physical layer, physical physical layer मतलब इसमें वो सभी चीज़ें आ जाएंगी कंप्यूटर से रिलेटेड जिन्हें हम हाथ से टच कर सकते हैं। तो हाथ से मेंटेन फ़िज़िकल कनेक्शन, जो भी हम फ़िज़िकल कनेक्शन लाते लगाते हैं, जैसे कि मॉडम, हब, स्विच, राउटर वगैरह जो भी हम लगाते हैं वो इसमें आ जाएगा। फिर टोपोलॉजी, नेटवर्किंग टोपोलॉजी होती है कि टोपोलॉजी होती है कि आप नेटवर्किंग कंप्यूटर को कैसे अरेंज करते हो। ये टोपोलॉजी अलग से एक टॉपिक आएगा नेटवर्किंग में ही, आप चिंता ना करो। फिलहाल फिलहाल जो है आप इन्हें याद रखो कि maintain physical connection, topology, networking model. Networking model के बारे में भी आगे बात करेंगे, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स। बिट सिंक्रोनाइजेशन और बिट रेट कंट्रोल को भी आप याद याद रख सकते हैं। तो फिजिकल लेयर में आपको पहले तीन तो आपको याद रखने ही हैं, बाकी दो को याद रखो ना रखो, पर बाकी दो को भी याद रखने की कृपा करें। दूसरी लेयर हमारी डाटा लिंक लेयर आ जाती है। कई बार शॉर्ट में इसे दोस्तों डी एल एल भी लिखा जाता है। क्या लिखा जाता है? डी एल एल। तो नोड टू नोड या डिवाइस टू डिवाइस इस लेयर को कहा जाता है। जैसा कि हमने बात की थी कि डाटा लिंक लेयर की दो सब लेयर होती हैं, एल एल सी और मैक। तो मैक एड्रेस का यूज़ हमारा किसमें होता है? डाटा लिंक लेयर में होता है। जहाँ पर मैक की बात की जाएगी दोस्तों, मैंने आपको कहा था कि आपको याद रखना कि एरर फ्री डाटा के लिए किसका यूज़ किया जाता है, मैक एड्रेस का यूज़ किया जाता है। किसके लिए? एरर फ्री डाटा के लिए। क्लियर हो गया होगा। आगे देखते हैं फ्लो कंट्रोल और एरर कंट्रोल भी हमारा डाटा लिंक लेयर में आ जाता है। आगे देखते हैं नेटवर्क लेयर। तो तीसरी लेयर हमारी नेटवर्क लेयर होती है। नेटवर्क लेयर में आपको दोस्तों सिर्फ याद इतना ही रखना है कि नेटवर्क लेयर में एक हमारा राउटर होता है और पैकेट्स की फॉर्म में डाटा ट्रांसफ़र होता है, राउटर और पैकेट। बाकी इंटर नेटवर्किंग और एड्रेसिंग को याद रखें या ना रखें ये आपके ऊपर निर्भर करता है, पर आपको दो चीज़ें याद रखनी है, राउटिंग और पैकेट्स। आगे देखते हैं ट्रांसपोर्ट लेयर हमारी चौथी लेयर हो जाती है। ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट लेयर को एंड टू एंड लेयर भी कहा जाता है। ये क्या करती है transport layer? Establish connection between source and destination. तो ये क्या करती है? कनेक्शन को एस्टेब्लिश करती है सोर्स और डेस्टिनेशन को एक्नॉलेजमेंट के द्वारा। तो एक्नॉलेज क्वेश्चन ऐसा पूछा जाएगा कि इनमें से किस लेयर में एक्नॉलेजमेंट का यूज़ होता है या एक्नॉलेजमेंट मिलती है। एक्नॉलेजमेंट मिलती है हमारी ट्रांसपोर्ट लेयर में, मतलब ये हमारी रिलायबल होती है। इसमें चलिए आगे देखते हैं कि heart of O S I model. O S I model का हार्ट किसे कहा जाता है? ट्रांसपोर्ट लेयर को। कनेक्शन ओरिएंटेड सर्विस इसमें टी सी पी और U D P I P का यूज़ किया जाता है। आ, तो टी सी पी की फुल फॉर्म होती है हमारी ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल। तो कनेक्शन लेस सर्विस हमारी U D P I P होती है, जहाँ पर कनेक्शन ओरिएंटेड होगा। कनेक्शन ओरिएंटेड मतलब बायर के द्वारा कनेक्शन ओरिएंट किया जाएगा। कनेक्शन बायर के द्वारा होगा तो एक्नॉलेजमेंट हमें मिलती रहेगी कि डाटा हमारा यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, यहाँ पहुँचा, है ना। अगर हमारा कनेक्शन लेस होगा, यूडीपी होगा, तो हमें एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलेगी, हमें पता नहीं लगेगा कि बीच में डाटा गायब हो गया तो कहाँ हुआ। आई होप क्लियर हो गया होगा।
आप इनमें से चारों पॉइंट को ही, पांचों जो भी हमारे छः पॉइंट है, आप छः के छः पॉइंट को इसमें याद रखिए। आगे करते हैं सेशन लेयर। सेशन लेयर को याद आप ऐसे रख सकते हैं कि सेशन हमें क्या करना है, सबसे पहली बात तो सेशन को मैनेजमेंट करना है। सेशन को मैनेज करना है तो उसके बाद सिंक करना है हमें लोगों के साथ, सिंक्रोनाइजेशन। फिर उसके बाद अब सेशन मैनेज हो गया, सिंक हो गया, बंदे जुड़ गए, अब हमें क्या बोलना है, डायलॉग कंट्रोलर, डायलॉग, अब हमें क्या बोलना है। तो आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, ये इस तरीके से मुझे याद है तो मैंने आपको बता दिया। तो सिस्टम, माफ़ कीजिएगा, सेशन मैनेजमेंट, सिंक्रोनाइजेशन और डायलॉग कंट्रोल हमारा सेशन लेयर में होता है। प्रेजेंटेशन लेयर की बात करें दोस्तों तो translation, encryption, decryption, compression. Compression हुआ हमारे बड़े डाटा को छोटे डाटा में चेंज करना। तो ये चीज़ें हमारी इसमें प्रेजेंटेशन लेयर में आ जाती हैं। ये चारों ही आपको याद रखनी है। जो हमारी सातवीं लेयर है दोस्तों, वो हमारी एप्लीकेशन लेयर हो जाती है। तो एप्लीकेशन लेयर में हमारा क्या क्या होता है, network virtual terminal, that is also called NVT कहा जा सकता है इसे। एनवीटी, एनवीटी की full form network virtual terminal. FTAM का यूज़ होता है file transfer, access and management, mail service इसमें यूज़ होती है, डायरेक्टरी सर्विस, डेस्कटॉप लेयर इसे भी कहा जाता है कि application layer is also known as desktop layer. तो इसका यूज़ किसके द्वारा किया जाता है, एंड यूज़र सॉफ्टवेयर। मतलब दोस्तों एप्लीकेशन लेयर में जहाँ भी यूज़र इंटरेक्ट करते हैं, हम इंटरेक्ट करते हैं, उसे क्या, उस सब चीज़ों को एप्लीकेशन लेयर में शामिल किया जाएगा, जहाँ पर यूज़र डायरेक्ट इंटरेक्ट करते हैं, जैसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी इंटरेक्ट करते हैं, मेल के द्वारा करते हैं, डायरेक्टरी के द्वारा करते हैं, है ना। <clears throat> तो आगे देखते हैं कि O S I model P D U, P D U की फुल फॉर्म होती है हमारी प्रेजेंटेशन डाटा यूनिट। तो ये है कि layer P D U, P D U की फुल फॉर्म एक बार फिर से बता रहा हूँ, presentation data unit. Application layer में जो डाटा है दोस्तों वो डाटा की फॉर्म में होता है। प्रेजेंटेशन लेयर में डाटा डाटा की ही फॉर्म में होता है। सेशन लेयर में भी डाटा डाटा की ही फॉर्म में होता है। अगर बात करें हम ट्रांसपोर्ट लेयर में, ट्रांसपोर्ट लेयर में हमारा सेगमेंट के रूप में डाटा चेंज हो जाता है। नेटवर्किंग लेयर में जैसे मैंने पीछे कहा था राउटर और पैकेट, तो पैकेट की फॉर्म में हमारा डाटा चेंज हो जाता है। डीएलएल यानी डाटा लिंक लेयर में फ्रेम्स, डाटा की फ्रेम्स बन जाती है और फिजिकल लेयर में बिट्स, है ना। इन ये भी याद रखने के लिए ज़रूरी है दोस्तों, आप एक बार पढ़ लीजिए कि ऊपर की जो हमारी तीन लेयर्स हैं उसमें डाटा डाटा की ही फॉर्म में होता है, बाकी ट्रांसपोर्ट लेयर में सेगमेंट, नेटवर्क में पैकेट, डीएलएल में फ्रेम्स और फिजिकल में बिट्स के रूप में डाटा हमारा होता है। I hope समझ गए होंगे आप। डिवाइस वर्क कि किस लेयर में कौन सा डिवाइस वर्क करता है। सात लेयर है, सात लेयर में कौन कौन से डिवाइस वर्क करेंगे, तो आइए एक नज़र से देखते हैं। एप्लीकेशन लेयर में हमारा गेटवे, गेटवे का यूज़ हमने पीछे मॉक टेस्ट में बताया कि डिफरेंट प्रोटोकॉल।
प्रेजेंटेशन लेयर के लिए भी गेटवे का यूज़ किया जाता है, सेशन के लिए भी गेटवे का यूज़ किया जाता है, ट्रांसपोर्ट लेयर में भी गेटवे का यूज़ किया जाता है। मतलब ऊपर की चार लेयर्स में हमारा गेटवे का यूज़ किया जाता है। अगर बात करें नेटवर्क की लेयर की तो मैंने बताया था राउटर और पैकेट्स, तो नेटवर्क लेयर में हमारा राउटर का यूज़ होता है। डाटा लिंक लेयर में हमारा स्विच और ब्रिज होता है। स्विच ब्रिज आप याद रख सकते हैं कि ब्रिज को हमने स्विच कर दिया किसके साथ, जिसके साथ भी आप अपने ब्रिज को स्विच करना चाहें। फिजिकल लेयर की बात करें तो हब रिपीटर मॉडेम केबल्स, तो physical layer hub repeater modem cables. ये क्वेश्चन ये भी पूछा जाता है कि गेटवे से अगर कि <clears throat> बाय डिफ़ॉल्ट जो हमारा ये दोस्तों गेटवे होता है बाय डिफ़ॉल्ट, बाय डिफ़ॉल्ट ये सातों लेयर्स में होता है, याद रखिएगा गेटवे बाय डिफ़ॉल्ट सात लेयर में होता है। बाय डिफ़ॉल्ट नहीं पूछा जाए तो ऊपर की चार लेयर्स में होता है। बाकी नेटवर्क लेयर में हमारा राउटर होता है, डाटा लिंक लेयर में हमारा स्विच ब्रिज होता है और फिजिकल लेयर में हमारा हब रिपीटर और मॉडेम केबल्स होती है। तो आगे देखते हैं कि लेयर में, इन सातों लेयर में कौन-कौन से एड्रेस का यूज़ किया जाता है। तो बाकी में कोई एड्रेस का यूज़ आमतौर पर नहीं होता। नेटवर्क लेयर जो हमारी होती है नेटवर्क लेयर दोस्तों, नेटवर्क लेयर में हमारा आईपी एड्रेस का यूज़ किया जाता है और आईपी एड्रेस को हम लॉजिकल एड्रेस भी कहते हैं। याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। नेटवर्क लेयर में हमारा आईपी एड्रेस का यूज़ किया जाता है और आईपी एड्रेस को हम लॉजिकल एड्रेस के नाम से भी जाने जाते हैं, जाना जाता है। डाटा लिंक लेयर में हमारा मैक एड्रेस का यूज़ होता है और मैक एड्रेस को हम फिजिकल एड्रेस भी कहते हैं। तो ये दो चीज़ें आपको फिर से ध्यान में रखनी है दोस्तों। नेटवर्किंग में याद करने के लिए सबसे ज़्यादा है और, और इसे क्वेश्चन भी बहुत सारे पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं कि किस किस लेयर में किस प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहली लेयर हमारी क्या है, फिजिकल लेयर। तो फिजिकल लेयर में डीएसएल का यूज़ किया जाता है। डीएसएल की फुल फॉर्म हमारी डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन हो जाती है। जितने भी एब्रीविएशन पूछी जाती है कंप्यूटर की दोस्तों यहीं से पूछी जाएगी, जहाँ से हम आपको करवाएंगे, आपको एक्स्ट्रा पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो फिजिकल लेयर में पहला जो प्रोटोकॉल यूज़ किया जाता है वो डीएसएल यूज़ किया जाता है। डीएसएल की फुल फॉर्म होती है हमारी डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन। फिर आता है हमारा आईएसडीएन। आईएसडीएन की फुल फॉर्म होती है integrated service digital network. IDA की बात करें तो इंफ्रारेड डाटा एसोसिएशन। यूएसबी की full form universal serial bus. फिर इसमें ब्लूटूथ का भी यूज़ किया जाता है, कैन का यूज़ भी किया जाता है। तो कैन की फुल फॉर्म है कंट्रोलर एरिया नेटवर्क। अब आप कहेंगे कि भाई कैन की फुल फॉर्म तो कैंपस एरिया नेटवर्क होती है। तो कैंपस एरिया नेटवर्क वो जहाँ पर हमारा कैन आएगा वहाँ पर बता दूँगा, लेकिन कैन की यहाँ पर full form controller area network ही है। बाकी इथरनेट इसमें यूज़ किया जाता है जिसका आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड होता है आठ सौ दो दशमलव तीन। तो इन सब में तो आपको दोस्तों मैक्सिमम आपको सारे ही याद करने हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है हमारा इथरनेट। तो आपको इथरनेट को ज़रूर याद रखना है, इथरनेट और इसका आई ट्रिपल ई स्टैंडर्ड जो हम अगली वीडियो में भी पढ़ेंगे। तो D S L, I S D N, I D A, U S B, Bluetooth, CAN और इथरनेट का यूज़, प्रोटोकॉल का यूज़ हमारा फिजिकल लेयर में होता है। डाटा लिंक लेयर की बात करें, डाटा लिंक लेयर में हमारा पी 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 यूज़ होता है। पी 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 की पी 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 की फुल फॉर्म होती है हमारी point to point protocol. N C P की बात करें तो नेटवर्क कंट्रोल प्रोटोकॉल। स्लिप की बात करें तो सीरियल लाइन इंटरफेस प्रोटोकॉल। तो दोस्तों यहाँ से हमें दो दो फायदे हो रहे हैं, एक तीर से हम दो शिकार कर रहे हैं। पहला तो ये है कि हम नेटवर्किंग को कंप्लीट कर रहे हैं, बाकी दूसरा है कि जो कंप्यूटर की एब्रीविएशन होती हैं वो भी हमारी साथ ही साथ में कंप्लीट हो रही हैं। तो इसमें आपको सारे ही याद रखने हैं कि P P P, N C P और स्लिप का यूज़ किया जाता है हमारा डाटा लिंक लेयर में। नेटवर्किंग लेयर की बात करें दोस्तों तो नेटवर्किंग लेयर में हमारा ए आर पी का यूज़ किया जाता है। ए आर पी की फुल फॉर्म होती है हमारी address resolution protocol. Address resolution protocol में क्या होता है दोस्तों कि I P address हमें दिया गया होता है, I P given होता है और हमें फाइंड मैक एड्रेस को फाइंड करना होता है। आर ए आर पी की बात करें दोस्तों तो ये रिवर्स एड्रेस रिजोल्यूशन प्रोटोकॉल हो जाता है, मतलब ए आर पी का उल्टा हो जाता है। इसमें मैक एड्रेस गिवन होता है और हमें I P address को फाइंड करना होता है। आई सी एम पी के बात करें तो इंटरनेट कंट्रोल मैसेज प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म हो जाती है। I G M, I G M P की फुल फॉर्म हमारी, हमारी इंटरनेट ग्रुप मैसेजिंग प्रोटोकॉल हो जाती है। तो इनमें से आपको सारे ही याद रखने हैं दोस्तों, इसके साथ आपकी कंप्यूटर एब्रीविएशन भी हो रही है। आगे बात करें ट्रांसपोर्ट लेयर की, तो ट्रांसपोर्ट लेयर में हमारे दो यूज़ होते हैं, टीसीपी और यूडीपी। जैसे कि मैंने कहा था कि कनेक्शन ओरिएंटेड कौन है हमारा टीसीपी, और रिलायबल भी टीसीपी ही है, यूडीपी हमारा कनेक्शन लेस है। एक्नॉलेजमेंट हमें टीसीपी के द्वारा मिलती है। टीसीपी की full form transmission control protocol और यूडीपी की यूज़र डाटाग्राम प्रोटोकॉल। तो फुल फॉर्म भी आपको याद रखनी है, यूज़र डाटाग्राम प्रोटोकॉल। आगे देखते हैं पांचवी लेयर, सेशन लेयर जिसे कहा जाता है। तो सेशन लेयर में हमारा पीपीटीपी होता है। PPTP point to point tunneling protocol, PAP password authentication protocol, net BIOS जो हम मेमोरी में भी पढ़ेंगे बायोस को, network basic input output system और ASP Apple talk session protocol. तो ये तो आपको याद रखनी ही है कि <clears throat> किसमें कौन से प्रोटोकॉल का यूज़ होता है, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। प्रेजेंटेशन लेयर की अगर अब हम बात करें तो T L S transport layer security, S S L secure socket layer, M I M multipurpose internet mail extension और N C P NetWare core protocol. तो ये बार बार कह रहा हूँ कि इसके साथ हमारा नेटवर्किंग भी कंप्लीट हो रहा है और साथ में हमारे कंप्यूटर एब्रीवेशन भी यूज़ की जा रही है। जो हमारा टी एल एस है दोस्तों, वो एस एस एल का एडवांस फॉर्म है। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन लेयर की। तो जैसे कि एप्लीकेशन लेयर की बात करें तो H T T P hyper text hyper text markup language, माफ़ कीजिएगा एच टी टी पी की फुल फॉर्म गलत लिख दी है, यहाँ पर मार्कअप लैंग्वेज नहीं होगा, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। तो असुविधा के लिए खेद चाहूँगा, पर यह है आपको जब पीडीएफ मिलेगा तो पीडीएफ में ऐसी गलती नहीं होगी, पीडीएफ आपको करेक्ट करेक्शन करके दिया जाएगा। तो एचटीटीपी का यूज़ इसमें किया जाता है दोस्तों, POP post office protocol का यूज़ किया जाता है, FTP file transfer protocol का भी इसमें यूज़ किया जाता है, SMTP simple mail transfer protocol का यूज़ एप्लीकेशन लेयर में ही होता है। और domain name system DNS, DNS का काम होता है कि डोमेन नेम को आईपी में कन्वर्ट करता है। I hope इतना क्लियर हो गया होगा। बाकी फ़िलहाल के लिए दोस्तों हम इतना ही करेंगे। अगली वीडियो में हम इससे रिलेटेड जो भी हमारे क्वेश्चन बनते हैं क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। I hope कि आपको समझ आ गया होगा। अगर किसी चीज़ में कन्फ्यूज़न है दोस्तों तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर आपको हमारी चैनल पर अपलोड किसी भी वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया है, जिस पर क्लिक करके आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और पा सकते हैं हमारे चैनल पर अपलोड किसी भी वीडियो का पीडीएफ। आप इसका पीडीएफ आपको अभी नहीं मिलेगा, किसी को अर्जेंटली चाहिए तो वो पर्सनल मैसेज मुझे कर सकता है। आ, मेरा नंबर आपको मिल जाएगा अरे परे से। बाकी जब आपका नेटवर्किंग कंप्लीट हो जाएगा एक दो दिन के अंदर, तब हम आपको पूरा पीडीएफ प्रोवाइड करवा देंगे। तब तक के लिए आप पढ़िए पूरे मन से, टेस्ट जल्दी ही हो जाएगा। जय हिंद, जय भारत।